हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका CHAITANYA STUDY पर। सो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, आपका रीट का एग्ज़ाम है वो आने वाला है और महीने ही बचे हैं कुछ, तो चलिए उसकी प्रिपरेशन को स्टार्ट करते हैं। और जब हम रीट के लेवल टू पेपर में बात करते हैं तो वहाँ पर एक सेगमेंट दिया हुआ है राजस्थानी शब्दों के हिंदी रूप, यानी कि जो राजस्थान में प्रचलित शब्द हैं उनका हिंदी में मीनिंग आपको ढूंढ के बताना होगा। तो कुछ मैं आपके लिए बेहतरीन शब्द लेके आया हूँ जिनकी परीक्षा में आने की पूरी उम्मीद है, तो विश्वास रखिए और पढ़िए इन्हें, ठीक है। सबसे पहले है, जैसा कि आप जानते हैं जो राजस्थान का एरिया है वो कैसा है, वो डेजर्ट टाइप का है। तो वहाँ पर जो ऊँट है उसकी बहुत ज़्यादा वैल्यू है, तो जिसकी वैल्यू ज़्यादा होती है तो उसका यूज़ बहुत ज़्यादा होता है। जैसे कि आप पहले वैदिक सभ्यता में देख लीजिए तो वहाँ गाय का बहुत इम्पोर्टेंस था। आज भी अफ्रीका के कुछ देशों में या बहुत सारे देशों में गाय की बहुत इम्पोर्टेंस है, तो उसका यूज़ ज़्यादा होता है, ठीक है। तो ऐसे ही यहाँ पर कुछ वर्ड हैं उनके बारे में हम पढ़ते हैं। तो सबसे पहले है बेंत। बेंत का मतलब होता है जवान ऊँट। अगर ऊँट है वो अगर आपका जवान है तो उसे हम कहेंगे बेंत। क्या कहेंगे? बीत। फिर है पाकटा। पाकटा माने होता है बूढ़ा ऊँट। ऊँट अगर बूढ़ा है तो उसे हम कहेंगे पाकटा। फिर है आपका पलोथन। पलोथन वो होती है जब, जब रोटी बनाते हैं तो आटा गीला होता है तो उस पर अतिरिक्त जो आटा लगाया जाता है उसे हम कहते हैं पलोथन, ठीक है। मिसल होता है राज दरबार में मंत्रियों का पंक्तिबद्ध बैठना। तो मिसल से आप क्या समझते हैं? मिसल जो होता है आपका रा, जो राज दरबार में मंत्री हैं वो एक पंक्ति में एक रो में ऐसे करके बैठते हैं तो उसे हम कहेंगे मिसल, ठीक है। फिर आता है लांटा। लांटा होता है कटी हुई फसल का कर। अगर फसल है और उसे आप काट के लाए और उस पर आपको कर टैक्स देना है तो उस कर को हम कहते हैं लांटा। क्या कहते हैं? लांटा, ठीक है। बार बार बोलिए, याद हो जाएगा। फिर है कांता। कांता का मतलब होता है अगर ये फसल है वो आपके खेत में खड़ी है, इसे आप काट के नहीं लगाए हैं, तो ये जो खड़ी हुई फसल है उस पर आपको जो टैक्स देना होता है उसे हम कहते हैं कांता, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला है गवारिया। गवारिया, गवार आदमी क्या करेगा? घूम घूम कर श्रृंगार बेचेगा ना, पढ़ा लिखा नहीं है तो क्या काम करेगा? श्रृंगार बेचेगा, तो इसे हम क्या कहेंगे? गवारिया। ये याद करने का एक तरीका है, ठीक है। गवारिया क्या है? घूम घूम कर स्त्री श्रृंगार बेचने वाले को गवारिया कहते हैं। फिर है आपका देवरा। देवरा इसका मतलब होता है धार्मिक स्थल का छोटा रूप। धार्मिक स्थल का अगर छोटा रूप है तो उसे हम क्या कहेंगे? देवरा। क्या कहेंगे? देवरा। फिर है इमामबाड़ा। इमामबाड़ा को तो आप जानते ही हैं, मुस्लिम समाज में व्यक्ति के निधन पर जो संतापना दी जाती है उसे हम कहते हैं इमामबाड़ा। क्या कहते हैं? इमामबाड़ा, ठीक है। अगला पढ़ते हैं डांगड़ी रात। मृत्यु के बाद ग्यारहवीं रात का जो जागरण होता है उसे हम कहते हैं डांगड़ी रात।
फिर है आपका लाल्या काल्या। लाल्या काल्या वो है आपका अजमेर का मेला। तो अजमेर का मेला होता है उसे हम क्या कहते हैं? लाल्या काल्या। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं, एक बार और समझ लेते हैं। गवारिया होता है, गवारिया क्या होता है? स्त्रियों के श्रृंगार को जो बेचता है उसे गवारिया कहते हैं। देवबरा क्या होता है? ये आपका पूजा का एक छोटा स्थल होता है। इमामबाड़ा आपको पता है। डांगड़ी रात क्या होती है? मृत्यु की ग्यारहवीं रात को जो जागरण होता है उसे हम डांगड़ी रात कहते हैं। फिर आते हैं या करनी सवाल, तो ये सब चुना चुनाई संबंधी उपकरण है। चुनाई संबंधी मतलब जब ईंटों की जो चुनाई होती है ना, उसमें जो यूज़ होने वाले उपकरण हैं वो हैं आपके गुड़िया, करनी, सबला, सावल। ओके, फिर बेरा को याद रखें, बेरा को कहते हैं कुआं। बेरा को क्या कहते हैं? कुआं। बीरा को क्या कहते हैं? तो बीरा को कहते हैं भाई, और बीरा को क्या कहते हैं? भाई। आपने एक जो सीरियल भी आता था स्टार प्लस पे, वीर की अरदास बीरा, ठीक है, तो वो बीरा क्या होती है? भाई। और चमाड़िया क्या होता है? बैल या भैंस को हाँकने वाला डंडा, जिसे गांव में अपने लोग कहते हैं पैना। क्या कहते हैं? पैना। और राजस्थान में क्या कहते हैं? तो राजस्थान में कहते हैं चामड़िया। क्या कहते हैं? चामड़िया। जगत, जगत होता है कुएं की मुंडेर, तो कुएं की मुंडेर होती है उसे कहते हैं जग, जगत। फिर है आपका बिनौटा। बर की जूतियाँ होती हैं उन्हें कहते हैं बिनौटा। बर की जो जूतियाँ होती हैं उन्हें बिनौटा कहते हैं। चेजरा, चेजरा कारीगर को कहते हैं। किसे कहेंगे? चेजरा कारीगर को कहेंगे। लिलौड़ घास का स्थानीय नाम है, उसे हम क्या कहते हैं? लिलौड़। और सुंड, खेती करने से पहले जो खेत की सफाई की जाती है उसे कहते हैं सुंड। क्या कहते हैं? सुंड। क्या कहते हैं? सुंड। ठीक है। निनाड़, खेती करने के बाद अनावश्यक खत पतवार, खत पतवार हटाना वो होता है आपका निनाड़। तो निनाड़ क्या होता है दोस्तों? अगर आप खेती कर रहे हैं और खेती करने के बाद उसमें जो अनावश्यक खा घास है तो उसे हम कहते उसे हटाते हैं तो उसे हम कहते हैं निनाड़। गोफण क्या होता है? पक्षियों को उड़ाने के हेतु जो पत्थर बांध कर फेंका जाता है, पत्थर बांध कर फेंकने वाला जो यंत्र होता है वो आपका गोफण कहते हैं। ठीक है, जैसे कि आप गांव में देख लीजिए, अगर आप गेहूं के खेत में हैं, ठीक है, और आपको चिड़िया भगानी है, पक्षी भगाने हैं, तो आप क्या काम करेंगे? उस किसी में एक डेला बांध लेंगे और उसे बहुत दूर तक फेंकेंगे। ठीक है, तो वो यंत्र जो यूज हुआ जाता है उसे हम कहते हैं गोफण। ओके, फिर आता है भिगौड़ी। भिगौड़ी होता है वो आपका भूमि कर होता है और ये आपका नगद रकम होती है, मतलब ये आपको नगद देनी पड़ती है, तो इसे हम क्या कहते हैं? भिगौड़ी। आगे चलते हैं, तो आगे हमारे पास बहुत सारे शब्द हैं। तो फिर है बिगौड़ी के बाद ठाण, पशुओं को चारा डालने के लिए बनाया गया पात्र होता है, उसे हम कहते हैं ठाण। गाडुलो, बच्चे की गाड़ी को हम कहते हैं गाडुलो। और ये लिखा है आपका खेली पल, एक प्रकार की सब्जी होती है जिसे हम खेपली पल कहते हैं। सांगरी खेजड़ी, ये देख लीजिए पहले, सांगरी खेजड़ी के लगने वाली एक सब्जी, तो जो खेजड़ी है, खेजड़ी के टाइम पर एक सब्जी होती है उसे हम कहते हैं सांगरी। कंकेड़ा, मेड़ पर लगने वाली जो सब्जी होती है उसे हम कहते हैं कंकेड़ा। जौहड़, शेखरवाड़ी क्षेत्रों में कुएं को जौहड़ कहते हैं, तो कुएं याद रख लो, कुएं को क्या कहेंगे, जौहड़। आगे चलते हैं। बानरबाल, दरवाजों पर लगे कपड़े को हम कहते हैं बानरबाल। लंगड़, जो लंगड़ होता है वो पशुओं के पैरों की निचले हिस्से में बांधी गई रस्सी होती है, उसे हम कहते हैं लंगड़ या दावड़ा। ठीक है, तो ये बात याद रखना कि जो लंगर वो वाला, वो लंगर होता है, ठीक है, जिसमें क्या होता है, खाना फ्री में खिलाया जाता है। देन आपका आता है पालर रानी, वर्षा का जल होता है उसे पालर रानी कहते हैं। तांगड़ पट्टी, ऊँट की, ऊँट को बांधी जाने वाली सामग्री जो ऊँट को गाड़ी से जोड़ती है उसे हम कहते हैं तांगड़ पट्टी। गिरवाड़ा, ऊँट के नाब में डाली जाने वाली लकड़ी जिस पर रस्सी बंधी होती है उसे गिरवाण कहते हैं। आपकी निमझर या मिंझर, खेजड़ी पर लगने वाले छोटे पुष्प को मिंझर कहते हैं। छीकी, पशुओं के मुख पर बांधे जाने वाला कवर। लूम होता है, ये खेजड़ी की सूखी पत्तियां होती हैं। सिरवाड़ प्रातःकाल का भोजन होता है। बयालू आपका रात्रि का भोजन होता है। तो कुछ शब्द थे, इन्हें हमने पढ़ा। आपको मेरा क्वेश्चन ये है कि राजस्थान का जो राजकीय राजकीय पक्षी है और राजकीय फूल है, वो आपको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देना है। कौन सा पक्षी राजकीय है और राजकीय फूल कौन सा है, ये आपको एग्जाम में मिल सकता है। ठीक है, तो ये शब्द थे, ये हमने पढ़े, आगे और भी हैं तो इन्हें हम कल पढ़ेंगे। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करिए और रीट में हम आपके पूरी तरह साथ हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।